नमस्कार, मैं नीलम एस्ट्रोलॉजर और टैरो कार्ड रीडर। आज बात करेंगे narak chaturdashi तिथि के बारे में। नरक चौदस या जिसे रूप चौदस भी कहा जाता है। narak chaturdashi तिथि को मान्यता के हिसाब से यम भगवान की पूजा की जाती है, यम देवता की पूजा की जाती है। यूँ तो यम देवता जो है मृत्यु हरने को देने वाले, जीवन को हरने वाले देवता हैं, लेकिन narak chaturdashi के दिन इनका पूजन करना, दीपदान करना विशेष महत्व रखता है। संध्या काल में यम पूजन का विधान है। शास्त्रों के अनुसार इस दिन दक्षिण दिशा की तरफ मुख कर कर यम पूजन करने से घर में अकाल मृत्यु जैसी घटनाएँ नहीं होती हैं और घर के सदस्यों को जो भी ये पूजा करते हैं उन लोगों को, उनके घर परिवार के सदस्यों को अकाल मृत्यु, आरोग्य जीवन की प्राप्ति होती है। अकाल मृत्यु जैसा भय नहीं रहता है। पूरा अपना जीवन काल समाप्त कर कर ही ऐसे व्यक्ति जो हैं मृत्यु को प्राप्त होते हैं या मृत्यु का भय जिसे बहुत ज़्यादा हो, उन्हें भी narak chaturdashi तिथि के दिन यम भगवान की पूजा करनी चाहिए और साथ-साथ घर में दीप दान करना चाहिए यम देवता को। और अपने घर के जो मुख्य द्वार पर अनाज की एक ढेरी लगाकर लाल सूती कपड़े के ऊपर, उसके ऊपर आटे के बने दीपक को रखकर, जिसे कि हम आप तिल के तेल से प्रज्वलित करेंगे, मिष्ठान चढ़ाएं, नैवेद्य का भोग लगाएं और परमात्मा से प्रार्थना करें कि आपके घर में भी सुख सुविधा के साधन बने रहें, स्वास्थ्यवर्धक जीवन आपके घर के किसी भी हर व्यक्ति का रहे और किसी भी व्यक्ति के या किसी भी सदस्य के जीवन में कोई बहुत लंबी बीमारी चल रही है या किसी पीड़ा से ग्रसित हैं तो उसके निवारण का कामना जो है आप यम भगवान से कर सकते हैं। इस दिन तिल के तेल से मालिश करना भी बहुत ज़्यादा लाभदायक होता है। narak chaturdashi के दिन छह देवताओं की पूजा की जाती है, भगवान विष्णु, श्री कृष्ण, माता काली, यम भगवान। और इस दिन माना जाता है कि हनुमान जयंती भी इसी दिन होती है। हनुमान जी का प्रगट उत्सव जो है वो भी कार्तिक मास की चतुर्दशी तिथि को मनाया जाता है। तो इस दिन छह देवताओं की पूजन किया जाता है और जो यम भगवान का पूजन है वो संध्या काल, रात्रि काल में ही किया जाए। जब आप द्वार पूजन कर रहे हैं तो आप इस बात का खास ध्यान रखें कि द्वार के कपाट बंद करने के बाद जब द्वार पूजन कर रहे हैं तो घर का कोई भी सदस्य बाहर ना जाए और या फिर बाहर से कोई भी सदस्य अंदर ना आए। ये पूजन करते समय जो दीपक है वो सारी रात जलता रहना चाहिए और इसी को नरक चौदस कहा जाता है, narak chaturdashi तिथि भी कही जाती है। तो इस प्रकार से पूजा विधि करने से आप सबके घर में संपन्नता और अकाल मृत्यु का भय नष्ट होता है। धन्यवाद।